भक्तों, यदि आप vashikaran कर करके थक चुके हैं और सफलता नहीं मिल पा रही है तो आज हम आपके लिए बड़ा ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका आज हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिससे आप किसी भी स्त्री पुरुष, किसी भी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, पति पत्नी या किसी का भी आसानी से vashikaran कर सकते हैं और उस इंसान से अपनी इच्छा अनुसार कार्य करवा सकते हैं। यह प्यार में जीत हासिल करने का बड़ा ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका है। और भक्तों, जिसने भी यह टोटका किया है उसमें से सभी का काम हुआ है। आप भी इसे ज़रूर करके देखें, आपका भी काम 100% होगा। चलिए अब मैं आपको इसकी पूरी विधि बताता हूँ कि कैसे और किस प्रकार से इसको आपको करना है। इसको करने के लिए आपको दो लहसुन की कली और दो लौंग, लौंग का जैसा कि हर वीडियो में हम आपको बताते हैं कि फूल वाली लौंग लेनी है साबुत, और एक रक्षा सूत्र यानी कलावे की इसमें आवश्यकता होगी और एक लाल मार्कर पेन की आवश्यकता होगी। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले लहसुन की कली के ऊपर आपको उस स्त्री या पुरुष का नाम लिखना है जिसका कि आप vashikaran करना चाहते हैं या अपने पास बुलाना चाहते हैं। जैसे कि उसका नाम गीता है तो आपको इस प्रकार से उसका नाम यहाँ पर लिख लेना है, गीता। यह हमने अंग्रेजी में नाम लिखा है, आप अपनी मातृभाषा में नाम को लिख सकते हैं। ठीक है, इस प्रकार से आपको उस स्त्री या पुरुष का नाम आपको लिख लेना है। ठीक है, और सेम ऐसे ही इसी प्रकार से आपको दूसरी कली पर भी नाम लिखना है। इस पर आपको अपना नाम लिखना है। जैसे कि आपका नाम सोनू है तो आपको इसके ऊपर अपना नाम लिखना है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, लौंग लेनी है और लौंग को इसके अंदर नाम के अंदर आपको गाड़ देनी है। ठीक है, दोनों लौंग दोनों कलियों के अंदर गाड़ देनी है, एक अपने नाम के ऊपर और एक उस स्त्री के पुरुष के नाम के ऊपर। ठीक है, अब आपको क्या करना है, लाल धागा या कलावा आपको ले लेना है। ठीक है, और इसको आपको दोनों को एक दूसरे के नाम को ऊपर एक दूसरे के ऊपर रख करके इस प्रकार से और इसके बांध देना है। इसके ऊपर लाल धागे से इस प्रकार दोनों को एक साथ बांध देना है। ठीक है, अच्छे से इसको बांधना है। कम से कम सात बार आपको इसके ऊपर लाल धागा इस प्रकार से आपको बांधना है, सात बार इसके ऊपर लपेटना है। अब आपको क्या करना है, एक मंत्र हम बता रहे हैं जो कि vashikaran का बहुत ही पावरफुल और महाशक्तिशाली मंत्र है। ध्यान से देख लीजिए इस मंत्र को। मंत्र है ओम ह्रीम क्रीम धूम सु नमो नमः, ओम ह्रीम क्रीम धूम सु नमो नमः। आपको इस प्रकार से दोनों को रखना है और इसके ऊपर इस प्रकार हाथ रख लेना है और उस स्त्री या पुरुष का मन में ध्यान करना है, जैसे कि उसकी छवि आपको अपने मन ही मन बसा लेनी है और आपको इस मंत्र को इक्यावन बार बोलना है। ओम ह्रीम क्रीम धूम समो सु नमो नमः। जब आप इक्यावन बार मंत्र बोल देंगे तो यह जो कलियां हैं सिद्ध हो जाएंगी। अब आपको क्या करना है, इन कलियों को लेकर के किसी कीकर के वृक्ष के पास जाना है, बबूल के वृक्ष के पास जाना है और वहाँ पर एक फुट का गड्ढा खोद करके इसको दोनों को वहाँ पर दबा करके चला आना है। और मात्र तीन से चार दिन के बाद आप देखेंगे उस स्त्री या पुरुष पर बड़ा ही भयंकर vashikaran होगा। वह एक पल भी आपके बिना रह नहीं पाएगा, आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगा, आपसे मिलने के लिए तड़प उठेगा।